नमस्कार बहुत स्वागत है अपसे भी का आपके साथ मैं पल्लवी रवी इंदर सिंग हसन नसुरुला को खत्म करने के बाद भी इस्राइल ने जंग जारी रखने का फैसला किया कल से अब तक इस्राइल की सेना ने लेबनाद पर कई हमले किये उधर हिजबुला ने बदला लेने का ऐलान कर दिया तो इरान और यमन ने अंजाम भुगतने की चेतावनी भी दी है अब सवाल है कि इस्राइल और हिजबुला की जंग कहा जाकर रुकेगी हिजबुला चीफ हसन अरसला की मौद के बाद भी नहीं रुके इस्राइल के हमले दिन के उजाले में लेमनान पर गिरी इस्राइल की मिसाइल रात में भी जारी रह इस्राइल का लेमनान पर हमला हसन अरसला की मौद के बाद हिजबुला और रिनान के इलिए आगे का रास्ता क्या है हिजबुला ने इस्राइल के खिलाब जंग जारी रखने की बात कई है तो इस्राइल का लेमनान पर हमला जारी है अज़राईल और हिजबुल्लह के भी जारी जंग में आगे क्या होगा ये तीन बड़े और बनियादी फैसलों पर ठिका है पहला अब हिजबुल्लह क्या करेगा दूसरा एरान क्या करेगा और तीसरा और सबसे बड़ा इसराईल क्या करेगा इस्राइल अपने सबसे करीबी अमेरिका और दूसरे सहयोगी देशों के युद्वराम के प्रिस्ताफ को दरकिनार कर अपना इरादा साफ कर चुका है लेकिन इसराइल और अमेरिका के बेच अंदर खाने क्या प्लैन हो रहा है इसकी साफ तश्वीर अभी दुनिया के सामने नहीं है नसरल्ला के खात्मे के बाद भी इसराइल ने हिजबुल्ला पर अपना हमला जारी रखने का फैसला लिया है आईडियाफ ने साफ कर दिया है कि उसके हमले तब तक जारी रहेंगे जब तक हिजबुल्ला की तरब से मिसाइल हमलों का खत्रा दूर नहीं हो जाता हिजबुल्ला ने साफ कर दिया है कि वो सरेंडर नहीं करेगा मतलब ये कि अगर इस्राइल को हिजबुला के हमलों के खत्रे को दूर करना है तो उसे लेबनान में जमीन पर अपनी सेना उतारनी होगी और इस्राइल की सेना ने अपने मकसद को हासिल करने के लिए पैदल सेना के एकसरसाइस के कई वीडियो भी चारी किये लेकिन जमीन पर जंग लड़ना इस्राइल के लिए आसान नहीं होगा क्योंकि ये बात गाजा और हमास की नहीं है 2006 में लेबनान में इस्राइल और हिजबुला में आखरी सीधी जंग हुई थी लेकिन हिजबुला ने पिछले यूत्व के खत्र होने के बाद 18 साल तागे एक बड़ा समय वार एकसरसाइस में बिताया इसका मतलब ये है कि इस्राइल की सेना इडियेफ के लिए लेबनान में घुसना असान हो सकता है लेकिन गाजा के मुकाबले वहां से निकलने में महिनों लग सकती है इस्राइल के साथ संगर्ष में हिजबुला को बड़ा नुकसान जहिलना पड़ा है हिजबुला के एक के बाद एक टॉप कमांडर मारे गए है पिछले दुनों पेजर और वाकी टॉप की धमाओ को ने भी हिजबुला के संचार तंथ को रुपसान पहुचाया जबकि इस्राइल की हवाई हमलों में हिजबुला के कई हत्यार तवा हो चुके है बावजूद इसके हिजबुला ने इस्राइल के खलाब जंग जारी रखने का फैसला किया है उसके पास अभी भी हजारों लड़ाके हैं जिने सीरिया में जंग लड़ने का नुभव है और वो बदला लेने की बात कह रहे है हिजबुला के पास इरान से मिले मिसाइलों का एक बड़ा जखीरा है जिसमें सटिक निशाना लगाने वाले लंबी दूरी के हित्यार है वो तेल अवीब और इस्राइल के दूसे शेरों को निशाना बना सकते हैं लेकिन अगर हिजबुला ने इस्राइल की हवाई सुरक्षा को चक्मा दे कर इस्राइल के शेरों को निशाना बनाया तो इस्राइल बिनास कारी और सबसे बड़ा युद्ध लॉंच कर सकता है इसके बाद इस्राइल सिर्फ हिजबुला को टार्गेट नहीं करेगा लेबनान के बुन्यादी धाचे पर प्रहार कर कहर पर पा सकता है और अगर ऐसा हुआ तो इसकी गूंज राग तक पहुँचेगी और हो सकता है कि इरान की सीदे युद्ध में एंट्री हो जाए अगर ऐसा हुआ तो जंग की सबसे भी शड़ कहानी शुरू होगी दिया है कि वो अपने दुश्मनों के खिलाफ चुप नहीं बैठने वाला UNGA में इस्राइली प्रधान मंत्री के तेवर से साफ हो चुका है कि इस्राइल की और से नजर उठाने वालों को अंजान जो है वो बेहत बुरा होने वाला है फिर चाहे पूरी दुनिया ही उसके खिलाफ क्यों नहीं हो जाए गाजा में हमास और लिबनान में हिजबुला का हिसाब करने के बाद इस्राइल रुकने वाला नहीं आशंका ही जताई जा रही है कि इस्राइल एक बार फिर से ओपरेशन फोकस शुरू करने वाला है अब इस्राइल के टारगेट पर सीरिया, इराक और यमर खरीब एक साल से गाजा में सैन्य उपरेशन के दौरान इस्राइल हमास के कई बड़े लीडर और टॉप कमांडरों को अंजाब तक पहुँचा चुका है दुश्मन को चुन-चुन कर मारने वाली इस्राइली सेना ने लेपनान में भी हिजबुल्ला का हिसाब बना शुरू कर दिया है महस दस दिन के अंदर हिजबुल्ला के कई बड़े कमांडर धेर किये जा चुके हैं यानि इस्राइल अब अपने लक्ष को पूरा करने के करीब है लेकिन नेतनियाहू की फोर्ज इस बार किसी को भी बख्षने के मूट में नहीं है लेहाजा अशंका जिताई जा रही है कि इस्राइल एक बार फिर ऑपरेशन फोकस शुरू करने वाला है इस उपरेशन के तहट 1967 में इस्राइल ने मिस्र जॉर्डन और सीरिया पर हमले शुरू किये थे और माना जा रहा है कि अब उपरेशन फोकस रिटर्न का टागेट सीरिया, इराफ और यमन बनने वाले हैं सीरिया, इराफ और यमन टार्गेट पर क्यों? UNGA में नेतनियाहू की स्पीट से मिला संकेट इरान के प्रॉक्सी गुटो पर इस्राइल करेगा बार दरसर शुक्रवार को इस्राइल के पीम जब सयुक्त राश्र महसभा में अपनी स्पीच दे रहे थे तो वहीं इसके संकेट मिल गए थे नेतनियाहू ने इस्पीच के दौरान दो नक्षे दिखाए एक को दुनिया के लिए आशिरवात बताया तो दूसरे को अभिशाब नेतनियाहू ने कहा कि पिशली बार मैंने एक नक्षा दिखाया था जिसमें इस्पीच दौरान दो नक्षा दिखा कर कहा कि एक तरफ भविश्य की उमीद है तो दूसरी तरफ भविश्य का अंधकार दरसल इस दूसरे नक्षे में इरान, इराक, सीरिया और यमन को काले रंगों में रंग कर अभिशाब बताया था माना जा रहा है कि इसराइल सीधे तोर पर इरान पर हमला नहीं करेगा वो चाहता है कि इरान खुद इस जंग में कूदे इसलिए वो हमास और हिजबुल्ला के बाद इराक, सीरिया और यमन में मौजूद इरान के प्रॉक्सी गुटों को निशाना बनाने की योजना बना रहा है तशकों पुरानी है इस्राइल और आरब देशों की दुश्मनी 1967 में इस्राइल ने मिस्र, जॉर्डन और सीरिया से जंग जीती थी इस्राइल ने शुरू किया था ओपरेशन फोकस खरीब 100 साल पहले फिलस्तीन पर विटन का कबजा था और बिटिश ने फिलस्तीन को दो हिस्सों में बाट कर यहूदियों के लिए स्वतंत्र इस्राइल राष्ट्र बनाने का बादा किया था लेकिन अरब जगत की देश इस्राइल की स्थापना के खलाफ थे आखरकार विवाद बिना सुलजाए 1948 में बिटिश शाषक मिडल इस्थ के इस हिस्से से चले गए और इस्राइली ने ताउने 14 माई 1948 को स्वतंत्र इस्राइल की घोशना कर दी इस्राइल के गचन की अगले ही दिन मिस्र, जॉर्डन, सीरिया और इराक ने इस्राइल पर हमला कर दिया ये पहला अरब इस्राइल संख़श था करीब एक साल तक चले इस युद में इस्राइल की जीत हुई और जंग के खत्म होने की बाद सयुक्त राष्ट ने स्वतंतर फिलस्तीन के लिए आधी जमीन मुकरर कर दी यहीं से फिलस्तीनियों के लिए त्रास्दी का दौर शिरू हो गया इस दौरान करीब साड़े साथ लाख फिलस्तीनियों को विस्थापित होना पड़ा क्योंकि यहूदी सिना ने उन्हें उनके घरों से बेदखल कर दिया था इसके बाद साल 1967 में दूसरा अरब इस्राइल संगर्श हुआ छह दिन तक चले इस युद्ध को सिक्स डे वर के नाम से भी जाना जाता है पांच जूल 1967 से 10 जून तक इस्राइल ने मिस्र जॉर्डन और सीरिया के खलाफ जंग लड़ते हुए कामियाबी हासल की इन तीनों देशों के खलाफ की गई सेने कारवाई को ही ऑपरेशन फोकस कहा जाता है इस युद्ध के नतीजों ने मिडल इस्ट का नक्षा ही बदल दिया दरसल इस जंग के परनाम स्वरूप गाजा पट्टी और मिस्र के सिनाई प्रायदीब पर इस्राइल का कबजा हो गया यही नहीं जॉर्डन से पूर्वी जरुसलम सहित वेस्ट बैंक और सीरिया से गोलन हाइट्स भी इस्राइल ने छीन लिया था और अब 57 साल बाद इस्राइल एक बाद फिर ऑपरेशन फोकस का सहारा लेकर इराक, सीरिया और यमन के बहाने इरान को सबख सिखाना चाहता है कि वो अपने दुश्मनों को किसी भी कीमत पर छोड़ता नहीं है हिजबुला चीप नसुरुला के मारे जाने के बाद इस्राइली सेना ने पूरे लेबनान में हमले बेहद ही तेस कर दिये इधर प्रधान मंत्री ने इतना हूँ ने ऐलान कर दिया कि हिजबुला के साथ साथ अब इरान को भी छोड़ा नहीं जाएगा मार दिया हिजबुला चीफ काले ताबूत में जाएंगे इरान सीरिया यमन शुकरवार को बेरूत में इस्राइली वायू सेना ने जिस तरह से हिजबुला चीफ हसन नसरल्ला को भीशन धमाके से उड़ाया उसे देखकर पूरे मिडलिस्ट में हरका मचपा है हिजबुला चीफ नसरल्ला का मार जाना लिबनान युद का बहुत बड़ा टरनिंग पॉइंट है अब लिबनान में एक भी हिजबुला का ऐसा टॉप कमांडन नहीं बचा है जोईजरायल से जग कंडन की हिमत कर सके एक भी हिस्बुला काईसा कमांडन नहीं बचा है जोईजरायल से जग पर बला पैसला ले सके चेल नमदा बमुछनות C בכל הגזרות אנחנו עדיין בודकים את ओוצות התקיפה של המפקדה המרכזית של חיזבאला שמוקמה माल לבניינים אזרחיים בלב שכונת הדאחיה बतुख मर्खब ततकर काई अनक्नो नाटकेन बरेग़ शनेदा अनक्नो योदीम शहातकिफा शेलानू हैता मेध मेधूयकत इदर एरान के सुप्रीम लीडर खामनेई ने एमर्जनसी मीटिंग बुलाई है दावा किया जा रहा है कि खामनेई ने अपने कमांडर्स को साफ आदेश दे दिया है कि अब पूरे मिडलीस्ट में बहंकर जंग होने जा रही है और अब इरान को इसराइल से जंग करने के लिए आखरी युद्ध करना होगा इसराइल के प्रदान मंत्री नेतनियाहू ने संयुक्तराष्ट में पूरे मिडलीस्ट में भेंकर जंग से जुड़ा एक ऐसा नक्षा दिखा दिया है जिसमें इरान, सीरिया, लिबनान, यमन और इराक के होश उड़ा दिये है अब तो ये भी खबरे आ रही है कि हमास के बाद हिजबुल्ला का पूरी तरहां से सफाया होते ही इसराइल इरान को भी पूरी तरहां से थबा करने में जुड़ जाएगा इन दो तस्पीरों से साब समझा जा सकता है कि इसराइल हमास और हिजबुल्ला के सफाय को लेकर कितनी बड़ी जंगी तैयारी कर चुका था एक तरफ उसरे 27 दिसंबर दिन शुकरवार को इस बुल्ला का सबसे पावरफुल चेहरा और चीफ हसन नसरल्ला को मार डाला तो वहीं दूसरी तरफ नेतन्याहू ने दुनिया को वो नक्षा दिखा दिया है जिसमें फिलिस्तीन का वजूद ही नहीं है नेतन्याहू ने यही दिखाने की कोशिश की है कि हमास का सफाया हो चुका है फिलिस्तीन का मुद्धा कबर में दफन हो गया है वहीं नसरल्ला को मार कर इस्राइल ने दिखा दिया है कि लिबनान की तरफ से जो मिसाइल और रॉकेट हमले हो रहे थे उनका जवाब उन्हें दे दिया गया है इस्राइली डिफेंस फोर्स के मुताबिक अपना सरल्ला दुनिया को डरा नहीं पाएगा इधर पीम नेतन याहू ने इस्राइली डुश्मनों पर भड़कते हुए कहा है कि हमारे पास टील की नसे हैं पीम नेतन याहू ने बेरूत में इस्राइली हमले के बाद कहा कि हमारे दुश्मन सोचते हैं कि हम मकडी के जाल की तरह हैं लेकिन हमारे पास टील की नसे हैं। हम आपको बता दें कि नसर अल्ला कैई बार अपने भाशनों में इसराइल को मकडी का जाल बता चुपा था। लेकिन अब इसराइल के इसी बारूदी जाल में फसकर वो मारा जा चुपा है। अलगी इरान का अभी भी यही दावा है कि हिजबुल्ला चीफ हजन नसर अल्ला जिन्दा है। लेकिन इरान कोई सबूत नहीं दिखा पा रहा है। न्यूयोप टाइम से मुताविक बेरूद पर इसराइली हमले के बाद इरान के सरवोच नेता। आयातुल्ला खामनेई ने शुकरवार रात अपने घर पर राष्टिय सुरक्षा परिशत की एक एमरजंसी मीटिंग बुलाई थी। बैठक में इरानी राष्टपती मसूद पजिश्क्यान ने इसराइली हमले की निंदा की और इसे वार क्राइम बताया। कामनेई के सलाकार अली लारी जानी ने कहा कि इसराइल हत पार कर रहा है। लोगों की हर्त्या से समधान नहीं निकलेगा। दूसरे लोग उनकी जगा ले लेंगे। I have a message for the tyrants of Tehran. If you strike us, we will strike you. There is no place in Iran that the long arm of Israel cannot reach. And that's true of the entire Middle East. गज़ा और लेबनान जंग धीरे धीरे पूरे Middle East में फैल रही है। इसे 15 देश तो मुस्लिम है। जबकि एकलौता यहूदी देश है जो 15 देशों से लड़ने का इरादा रखता है। अलगी नेतन याहू ने Middle East के कम से कम 6 देशों को इसराइल की तरफ मिला लिया है। इसलिए एरान, लिबनान, सीरिया, एराक और यमन के लिए इसराइल को आसानी से हरापाना लगभग असंबब है। अब देखना होगा कि हिजबुल्ला संग्टन में 32 साल से चीफ रहे। नसर अल्ला के मारे जाने के बाद हिजबुल्ला इसराइल से जंग कैसे करता है। चीफ कौन होने वाला है। मीडिया रिपोर्टों के मताबिक नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर सामनी कई नाम आ चुके हैं। दो नाम ऐसे हैं जो हिजबुल्ला के नए चीफ के तौर पर सब से आगे हैं। मारा गया हिजबुल्ला चीफ नसरल्ला। अब कौन संभालेगा हिजबुल्ला की कमान। किसे मिलेगी हिजबुल्ला चीफ की गद्दी। नसरल्ला की मौत के बाद अब सबसे बड़ा सबाल यही है कि हजबुल्ला के चीफ के तौर पर कौन गद्दी पर बैठेगा। इस्रेल लिम्नान के बीच तनाव वाले महौल में दो नामों की चर्चा सबसे ज्यादा हो रही है। जुन में पहला नाम है हाशेम सफिद्दीन का और दूसरा नाम है शेख नईम कासिम का। इन्ही दोनों में से एक को आने वाले कुछी दोनों में हिजबुल्ला की कमान सौपे जानी की खबरे सामने आ रही है। मीडिया रिपोर्टों के मताबिक नए हिजबुल्ला चीफ के तौर पर सबसे आगे जुनाम चल रहा है वो है हाशेम सफिद्दीन का। बताय जा रहा है कि हाशेम की वेशबुशा और हावभाव नस्रलला से मिलते जुलते हैं। तीन दशक से हाशेम सफिद्दीन हिजबुल्ला की टौप लीडर्शिप में शामल है। हाशेम लेबनान के टेरर ग्रूप का फाइनन्स चीफ बताय जाता है। नस्रलला के खातने के बाद हाशेम मिलिटर विंग का कमांडर भी बन सकता है। हाशेम को संगचन के चेहरे के तौर पर स्थापत करने के लिए उसको दुनिया के अन्य देशों के नेताओं से मिलने के लिए कहा गया था। इरान के साथ सफिदीन के मजबूत रिष्टे हिजबुला चीफ के लिए उसकी दाविदारी को और भी ज्यादा मजबूत करते दिखाई देते हैं। वह हिजबुला के नए चीफ के तौर पर एक और नाम भी सामने आया है और ये है शेक नईम कासिम का। शेक नईम कासिम को भी हिजबुला का नया चीफ बनाया जा सकता है। मीडिया रिपोर्टों की माने तो अगले कुछ दिनों में हिजबुला के नए चीफ के नाम का एलान हो जाएगा। ऐसे में साफ है कि हसन नसरला के सफाय के बाद भी इस्रेल की टेंशन खत्म नहीं होने वाली है। क्योंकि हिजबुला की मौत का बदला लेने का इरान ने प्लैन बनाया है जुसमें हिजबुला का नया चीफ एक एहम भूमे का निभा सकता है। गैंस्टर लॉरंस विश्णोई के एक टीवी चैनल को दिये गए इंटर्वी के मामली में एक संसनी केस खुलासा हुआ। पंजाब पुलिस के S.I.T. ने हाई कोर्ट में एक रिपोर्ट सौपी है जिसमें सामने आया है कि लॉरंस ने पंजाब की जेल से नहीं जैपुर की सेंटरल जेल से जुमैप के माध्यम से इंटर्वी दिया था। क्या है पूरा मामला आपको रिपोर्ट में करीब देड़ साल पहले देश के सबसे कुख्याद गैंगिस्टर लॉरंस विश्णोई का एक इंटर्व्यू निजी निउस चैनल पर टेली कास्ट हुआ था। इंटर्व्यू कैसे दे दिया। इंटर्व्यू के बाद पंजाब जेल पर कई सवाल भी उठे थे। लेकिन अब इस मामले में एक चौगाने वाला खुलासा हुआ है। दरसल जिस समय इंटर्व्यू सामने आया था उस दोरान लॉरंस पंजाब की भटिंडा जेल में था। जिसके बाद पंजाब पुलिस की जेल में सुरक्षा विवस्था पर सवाल खड़े हुए थी। और इसी के साथ फिलाल के लिए इस बुलिटिन बस इतना ही। रुकेंगे एक चोटी से ब्रेक के लिए ब्रेक के उस पर तमाम बड़ी खबरे आप देखिए। मरो रजस्तानुे झाल